क्या आप जानते हैं, दुनिया में ऐसे भी जीव है, जिनकी आड़ भुजाये, तिन दिल, नौ दिमा, वो निले रंग का खून होता है। जी हाँ, आज हम ऐसे ही जीव के बारे में बात करते हैं, जो समुद्र के महासागरों में रहते हैं। आक्टोपस को हिंदी में अश्ट पाहु कहा जाता है, क्योंकि इसकी आड़ भुजाये होती है, लेकिन वास्तों में इसकी 6 भुजाये होती हैं, और 2 पेर होते हैं। आक्टोपस 10 सेंटिमेटर से लेके 50 फुट तक का लंबा होता है। आक्टोपस एक समूद्री जीव है जो महासागरों में पाया जाता है ये पूरी दुनिया में आक्टोपस करीब 3000 प्रजातिया होती है आक्टोपस अपने सरीर को एक बार में 117 बार रंग बदल सकते है और इसका सरीर इतना कोमल होता है कि वो आसानी से किसी भी जगह पर छु आना पसंद करता है सबसे हैरानी की बात यहां है कि आक्टोपस को भोजन नहीं मिलने पर वह अपनी भुजाओं को खा जाता है तथा कुछ दिनों बाद फिर से उसकी भुजाएं उगने लगती है आक्टोपस काफी तेज दिमाख वाले होते हैं इनमें करीब 500 मिलियन निय सुरोज पाये जाते हैं आक्टोपस के तीन दिल होते है आपको जान कर हैरानी होंगी कि इसका खून निلे रंका होता है इसका निला खून होने का मुख्य कारण यहां है कि इसमें कापर की मातरा अधिक होती है सामान्य तह जीवों में एक ही दिमाग पाया जाता है लेकिन आक्टोपस दुनिया का एक मात्र ऐसा जीव है जिसमें नो दिमाग पाये जाते है आक्टोपस का जीवनकाल बहुत काम होता है इनकी कुछ प्रजातिया तो 6 महीनों तक ही जिन्दा रहती है आक्टोपस की कुछ प्रजातिया बहुत जहरीली होती है इतनी जहरीली की इंसान को भी मार सकती है आक्टोपस एक ऐसा जीव है जिसे समुद्रकी गहराई का राक्षस भी कहा जाता है दुनिया में सबसे छोटे आक्टोपस का नाम वोल्फो आक्टोपस है आज से करीब 66 वर्ष पहले याने सन 1957 में दक्षिन कनाडा में आक्टोपस मिला था जिसका वजन करीब 270 केजी था और उसकी भुजाए पांच मिटर लंबी थी मादा आक्टोपस एक बार में 56,000 अंडे देती है जबकि एक बच्चा आक्टोपस जन्म लेता है तो उसका आकार एक पीशू के बराबर होता है इस प्रकार की रोचक जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों को शेयर करें पुनह मिलेंगे हम इसी प्रकार की रोचक और दिल्चस्प जानकारी के साथ नए वीडियो में धन्यूआएं